बढ़ती महंगाई के बीच आम जनता को एक बार फिर झटका लग सकता है। पेट्रोल और डीजल के बाद अब रसोई गैस भी उपभोक्ताओं की जेब ढीली करने वाली है। अप्रैल से खाना बनाना और भी महंगा हो सकता है। दुनिया भर में गैस की भारी किल्लत हो गई है और अप्रैल से इसका असर भारत पर भी दिखने लग सकता है, जिससे यहाँ भी गैस की कीमतें दोगुनी हो सकती है। वैश्विक स्तर पर गैस की किल्लत होने से सीएनजी, पीएनजी और बिजली की कीमतें बढ़ जाएंगी। इसके साथ ही वाहन चलाने के साथ फैक्ट्रियों में उत्पादन की लागत भी बढ़ सकती है। सरकार के फर्टिलाइजर सब्सिडी बिल में भी इजाफा हो सकता है। कुल मिलाकर इन सब का असर आम उपभोक्ता पर ही पड़ने वाला है। रूस यूरोप को गैस सप्लाई करने का एक बड़ा स्रोत है, यानी यूक्रेन संकट के कारण उस पर असर पड़ सकता है। वैश्विक अर्थव्यवस्था कोरोना महामारी के प्रकोप से बाहर जरूर निकल रही है, लेकिन दुनिया भर में ऊर्जा की बढ़ती मांग की वजह से इसकी आपूर्ति में कमी आ सकती है। यही वजह है कि गैस की कीमतों में काफी तेजी आई है। News desk report, Asom Aditya.